आप लोग के लेकर आगया हूँ मैं बहुत बढ़िया फिर से एक और ब्रांच रिवियू आज का जो रिवियू है वो होने वाला है एक ये ब्रांच रिवियू होए और मैं आप लोग को बता दू इंडस्टियल इंजीनिंग एंड मैनेजमेंट मेकैनिकल की टॉप ब्रांच मानी जाती है एनाइटी तिरची के अंदर जिसको लोग आइटी छोड़कर भी प्रफर करते हैं आप लोग को बताना चाहूंगा अनकेडमी लेकर आया है बेटल ग्राउंड इस रेड़ी इमर्ज बिक्ट्रीज लाइक वारियर इन और गेट जर्नी यहां पर अनकेडमी कर जाके इसे एन्रोल कर लो इसके साथ साथ आनकेडमी एक छोटा सा कॉमबैट भी लेकर आया है ग्यारा बजे 21 नवंबर को यह कॉमबैट होने वाला है पांच ब्रांचिस मेकैनिक अलेक्रिकल सिविल एसी सियासाइटी के लिए यहां पर क्या होगा साथ मिनिट का यह मॉक टेस्ट और कॉमबैट को जाइन करो अब पढ़ाई अच्छे से चालू कर दो सबसे पहले बात करेंगे इसके एडमीशन प्रॉसस की यहां पर जो एडमीशन का मोड होने वाला है वो होने वाला है सी सी एमटी इसके साथ साथ जो इसमें गेट स्कोर लगता है वो अरा गाल पर बांश के अपर को जो हमाली अर्ड यहां पर इस साथ सामस्ट पर अथ इसमें इस पर जो यहां पर अच Quebec का परपस में बता देता हूँ इस वैसे अंदर जो मैङ्ण पढ़ाई होती है वह होती है सब्chyलाइड मैंटがとう है data analytics की management के अंदर भी हम लोग कुछ पढ़ाई करते हैं जैसे finance, project इसके साथ आप लोग एक बहुत important चीज बताना चाहूंगो कि आपको अपना mind रखना पड़ेगा open क्योंकि यहाँ पर DA data analytics में पढ़ाई करने पड़ते हैं तो python python थोड़ा सीखना पड़ता है अब आप लोगों बता देता हूँ attendance के बारे में तो attendance का वही criteria है at least 75% maintain रखनी पड़ती है load and pressure की बता दू कि जो some professors are very strict but some are very chill तो ज़्यादा ये तो हर जगे ही होता है मैं बता दू कुछ प्रोफेसर बहुत ज़्यादा स्टिक्ट होते हैं कुछ बहुत ज़्यादा चिल होते हैं ये तो आपको हर जगे ही देखने को मिलेगा exam process वही है दो mid-sam होने वाले हैं एक end-sam होने वाला है mid-sam approximately यहाँ पर 20 marks के होते हैं end-sam होता है यहाँ पर 30 marks का इसके साथ assignments के marks होते हैं करीब करीब 2-3 assignment आपको पर semester यहाँ पर मिलते हैं teachers की बता दू teachers काफी ज़्यादा friendly है बहुत ज़्यादा चिल है यह बहुत अच्छी बात है इस department के अंदर labs के बारे बता दू कि जो data analytics lab है इस department की electrical engineering department में लगती है इसके साथ साथ जो इसकी modeling and simulation lab है वो यहाँ पर production engineering department में लगती है इसके साथ एक और lab है वो management में लगती है अब placements की बात कर लेते हैं तो इसमें internship जो है जो generally 30% आप लोगों की लग जाती है जिसमें बहुत सारी internship में बच्चों को PPO भी मिल जाता है placements का बता हूँ 90% अब अब placement है 7 to 8 lakh average placement होता है companies जो सबसे जादा इस ब्रांच से hire करती है वो करती है consultancies ठीक है second companies जो hire करती है वो करती है data analytics third type की जो companies होती है वो supply chain management में जो core में requirement होती है उसको fulfill करने ये core वाली companies आती है क्योंकि बाकी जो core है वो thermal से वो लोग fulfill कर लेते हैं comparison बता हूँ एक IEM ब्रांच हो रहे है industrial safety engineering आप दोने ही ब्रांच को किसी को भी prefer करिए industrial safety engineering का placement IEM से भी भैतर हो रहा है जबकि industrial safety काफी नई ब्रांच है बर मैं आपको बोलूँगा आप अपने interest के साब से ब्रांच लीजे क्या आपको किस field में आगे बढ़ना है आसा करता हूँ आप लोग का हमारा वीडियो अच्छा लगा होगा अच्छा लगा होगा तो वीडियो को like कर दीजेगा वीडियो को share कर दीजेगा चैनल को subscribe कर देजेगा और बड़िया बड़िया अपडेट के लिए हमारे टेलिग्राम चैनल को अभी चैनल को इंस्टा को follow कर लीजिए और कोई भी question आप मुझसे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं मैंने एक group बनाया है that is placement preparation group उसकी link मैं description में दे रहा हूँ उसे तुरंक join कर लीजिए क्योंकि अभी आपके placements आएंगे तो आपको बहुत ज़्यादा help मिलेगी इस group के through तो आज का वीडियो इतना ही था अब मैं चलता हूँ आप लोगों से विदा लेता हूँ बने रहें जुडे रहें सिदार लाइप के साथ जयाँ